दोस्तों, Bumrah के पंजे में दोस्तों ऑस्ट्रेलिया का सितारों से सजा बल्लेबाजी क्रम तो हर्षित राणा ने भी उनसे कंधे से कंधा मिलाते हुए मचाया ऐसा हाहाकार। एक सौ दस रनों के भीतर ऑस्ट्रेलिया को समेट कर रख दिया नया इतिहास। अपनी खौफनाक गेंदबाजी से कंगारुओं को दिया ऐसे जख्म भर पाना होगा नामुमकिन, तो आखिर कैसे। Bumrah और हर्षित राणा की कातिलाना गेंदबाजी के आगे ऑस्ट्रेलिया की क्रिकेट टीम भारत के आगे दो दिनों में घुटने टेक गई। दिखाएंगे उनकी आग उगलती हुई गेंदबाजी, उनके चमत्कार का पूरा वीडियो। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि हर्षित, Bumrah और स्टार्क में कौन सबसे खतरनाक गेंदबाज है? अपनी कीमती राय नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, पार्क के मैदान पर पहले टेस्ट मैच में अपनी खराब बल्लेबाजी के चलते टीम इंडिया एक सौ पचास रन मुश्किल से बना पाई थी। हालांकि ये काफी छोटा टोटल था, जिसके बाद तो ऑस्ट्रेलिया टीम को लग रहा था कि वो तो आसानी से चार पांच सौ रन बना डालेंगे और टीम इंडिया को मजा चखाएंगे। लेकिन उनके इन अरमानों को आग लगाने की तैयारी कर रहे थे भारतीय कप्तान जसप्रीत Bumrah, जिन्होंने मैदान में आते ही ऐसा तांडव मचाया कि ऑस्ट्रेलिया के टॉप ऑर्डर मैक्स विनी से लेकर उस्मान ख्वाजा और उनकी बैकबोन स्टीव स्मिथ को बिना खाता खोले पवेलियन भेजकर Bumrah ने तो ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों को दिन में तारे दिखा दिए थे, जहां उनकी लेजर गाइडेड बॉल्स का जवाब किसी भी ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी के पास नहीं था। और उनकी खौफनाक गेंदबाजी का नतीजा हुआ कि उन्नीस रनों पर ही Bumrah ने ऑस्ट्रेलिया के तीन बल्लेबाज ढेर कर दिया और टीम इंडिया को मजबूत स्थिति में पहुंचा दिया। तो मिचेल मार्श भी कुछ रन बना पाते उसके पहले ही सिराज ने मार्श का शिकार कर आधी ऑस्ट्रेलिया की टीम को समेट डाला, वो भी केवल अड़तीस के स्कोर पर, जहां मार्श केवल छह रन बनाकर पवेलियन लौट गया और टीम इंडिया इस मैच में बहुत बड़ी बढ़त बनाने की तरफ चल पड़ी थी। तो सबसे बड़ी मछली लबुशेन को भी मोहम्मद सिराज ने अपना शिकार बनाकर ऑस्ट्रेलिया के छह बल्लेबाज पवेलियन भेज दिए थे, जहां लबुशेन बावन गेंदों पर केवल दो रन बनाकर वापस गए और टीम इंडिया ने केवल सैंतालीस के स्कोर पर उनके छह बल्लेबाज आउट कर ऑस्ट्रेलिया को बैकफुट में धकेल दिया था। उनकी बर्बादी का आलम ऐसा था कि अब जसप्रीत Bumrah ने पैट कमिंस का शिकार कर ऑस्ट्रेलिया को सातवां झटका भी चुटकियों में दे दिया, जहां कप्तान कमिंस भी केवल तीन रन बनाकर वापस चले गए। उनके आउट होने के बाद अब मैदान में मिचेल स्टार्क और एलेक्स कैरी मौजूद थे, जिन्होंने दमदार बल्लेबाजी की और पहले दिन का खेल खत्म होने तक सत्ताईस ओवर में सड़सठ रन सात विकेट के नुकसान पर बना लिए थे, जहां अभी भी ऑस्ट्रेलिया टीम इंडिया के स्कोर से तिरासी रन पीछे चल रही थी। ऐसे में दूसरे दिन टीम इंडिया के पास मौका था जल्द से जल्द ऑस्ट्रेलिया को ऑल आउट कर एक बहुत बड़ी लीड बनाने का। और सूरज की पहली किरण के साथ जब दूसरे दिन का खेल शुरू हुआ तब भारत की उम्मीद पर पानी फेरने के इरादे से स्टार्क और कैरी भी मैदान में आए थे। दोस्तों, आते ही इन्होंने सीधा हमला करना शुरू कर दिया, लेकिन उनकी रणनीति ज्यादा लंबी नहीं चल पाई। उनतीसवां ओवर लेकर आए Bumrah ने पहली गेंद पर एलेक्स कैरी को ऋषभ पंत के हाथों कैच करवाकर ऑस्ट्रेलिया को दिन का पहला झटका दिया, जहां ये बल्लेबाज तीन चौके की बदौलत इक्कीस रन बनाकर पवेलियन लौट गया और टीम इंडिया को दूसरे दिन बहुत बड़ी सफलता बहुत जल्दी मिल गई थी। इसी के साथ जसप्रीत Bumrah ने भी अपना पंजा खोला था और इतिहास के पन्नों में अपना नाम सुनहरे अक्षरों में लिखवाया था, जहां अकेले Bumrah ने पूरे के पूरे ऑस्ट्रेलिया के बल्लेबाजी क्रम के परखच्चे उड़ाकर रख दिए। अब दोस्तों, उनके आउट होने के बाद मैदान में नेथन लियोन ऑस्ट्रेलिया के दसवें विकेट के रूप में मैदान में आए थे। मैदान में आते ही इस खिलाड़ी ने अपने तो जलवे दिखाने शुरू कर दिए। मिचेल स्टार्क के साथ मिलकर तैंतीस ओवर में ही उन्होंने ऑस्ट्रेलिया को उनासी रनों तक पहुंचा दिया था। इन दोनों के बीच एक अच्छी पार्टनरशिप पनप रही थी।
लेकिन तभी चौंतीसवां ओवर लेकर आते हैं हर्षित राणा और कमाल की फॉर्म में नजर आ रहे हैं नाथन लियोन को kl Rahul के हाथों कैच आउट करवाकर हर्षित राणा ने ऑस्ट्रेलिया को नवा सबसे बड़ा झटका दिया था, जहां ये बल्लेबाज भी केवल पांच रन बनाकर पवेलियन चल दिया। तो अब भारतीय गेंदबाज जल्द से जल्द ऑस्ट्रेलिया को ऑल आउट करना चाहते थे, जहां Bumrah ने पांच विकेट लिए थे तो वहीं हर्षित राणा और सिराज ने दो दो विकेट लेकर भी उनका बखूबी साथ निभाया था। और भारतीय गेंदबाजों ने इस कमाल के प्रदर्शन के कारण तो टीम इंडिया अभी भी मैच में मजबूत स्थिति में बनी हुई थी। लेकिन दोस्तों, आपको क्या लगता है टीम इंडिया ये पहला टेस्ट मैच जीत पाएगी या नहीं? अपनी राय नीचे कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी शानदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
दोस्तों अगर आप भी yashasvi jaiswal और kl Rahul की शानदार बल्लेबाजी को देखकर खुश हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों भारतीय गेंदबाजों की शानदार गेंदबाजी ने तो सभी को प्रभावित कर दिया था, लेकिन इसके बाद भारतीय टीम के सलामी बल्लेबाजों ने ऐसी वापसी की जिसे देखकर हर कोई दंग रह गया। इस दौरान kl Rahul और yashasvi jaiswal ने काफी ज्यादा जबरदस्त बल्लेबाजी करने के साथ ऑस्ट्रेलिया की टीम को तगड़ा झटका दे दिया। यहां पर दोनों के शानदार प्रदर्शन के बाद दुनिया भर के दिग्गजों ने बयान दिए हैं। तो आखिरकार kl Rahul और yashasvi jaiswal की शानदार बल्लेबाजी के बाद किसने क्या कहा है ये तो आपको बताएंगे ही, तो जानने के लिए वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है yashasvi jaiswal और kl Rahul में से कौन है महान खिलाड़ी? अपनी राय हमें नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। दोस्तों जैसा कि आपको पता है भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पांच मैच की टेस्ट सीरीज का पहला दिन पर्थ के मैदान पर खेला गया, जहां पर इस मैच में भारतीय टीम ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए डेढ़ सौ रन पचास ओवर के अंदर बना दिए और इसका पीछा करते हुए ऑस्ट्रेलिया की टीम दूसरे दिन पहले सत्र के अंत तक बावन ओवर में एक सौ चार रन पर ऑल आउट हो गई और भारतीय टीम को छियालीस रन की लीड मिल गई। इस दौरान भारतीय टीम की तरफ से जसप्रीत Bumrah ने सर्वाधिक पांच विकेट झटके, तो वहीं हर्षित राणा को तीन और मोहम्मद सिराज को दो विकेट मिले। तो वहीं दूसरी पारी में जब भारतीय टीम बल्लेबाजी के लिए आई तो yashasvi jaiswal के साथ kl Rahul की सलामी जोड़ी ने शतकीय साझेदारी कर टीम को मजबूत शुरुआत दिला दी। ऐसे में जसप्रीत Bumrah के साथ भारतीय टीम के बल्लेबाजों की शानदार बल्लेबाजी के बाद दुनिया भर के तमाम दिग्गजों ने हैरान कर देने वाला बड़ा बयान जारी कर दिया है, जिसमें शोएब अख्तर ने अब बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम की तरफ से गेंदबाजों की जबरदस्त गेंदबाजी के बाद भारतीय टीम के सलामी बल्लेबाजों की जबरदस्त बल्लेबाजी देखने को मिली है। भारतीय टीम की तरफ से yashasvi jaiswal और kl Rahul ने जिस प्रकार से जबरदस्त बल्लेबाजी करते हुए आज के दिन सभी को प्रभावित किया है वो वास्तव में ही काबिल तारीफ है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम के लिए इस मैच के अंदर दोनों बल्लेबाजों ने जबरदस्त तरीके से बल्लेबाजी की है। हालांकि उसी के घर में दुनिया के सबसे खतरनाक गेंदबाजों का सामना करना बहुत बड़ी बात होती है, लेकिन दोनों ने सिर्फ सामना ही नहीं किया बल्कि दोनों ने इन गेंदबाजों को उनकी नानी भी याद दिला दी है। तो वहीं सचिन तेंदुलकर ने बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम के लिए yashasvi jaiswal और kl Rahul की सलामी जोड़ी ने काफी ज्यादा बेहतरीन बल्लेबाजी की है। दोनों सलामी बल्लेबाज का बेहतरीन प्रदर्शन करना इस बात का संकेत है कि भारतीय टीम अब ऑस्ट्रेलिया की टीम के खिलाफ उसके घर में सबसे खतरनाक प्रदर्शन करने के लिए पूरी तरीके से तैयार है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि पहली पारी के अंदर भारतीय टीम की तरफ से दोनों सलामी बल्लेबाज कुछ खास योगदान नहीं दे पाए थे, लेकिन अब दूसरी पारी में दोनों ने बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए सभी को प्रभावित कर दिया है कि ये मैच तो भारतीय टीम ही अपने नाम करने वाली है। ऐसे में दोनों बल्लेबाजों की बेहतरीन बल्लेबाजी की तारीफ होना अनिवार्य है। तो वहीं रिकी पॉन्टिंग ने बयान देते हुए कहा कि हमारी टीम के खिलाफ भारतीय खिलाड़ियों ने काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन प्रदर्शन कर दिया है। भारतीय टीम की तरफ से पहले तो कप्तान जसप्रीत Bumrah ने अपनी कप्तानी के साथ शानदार गेंदबाजी करते हुए टीम को आगे से लीड किया और इसके बाद में काफी ज्यादा बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए भारतीय टीम के सलामी बल्लेबाज दिखाई दिए, जहां पर kl Rahul और yashasvi jaiswal का जबरदस्त प्रदर्शन देखने को मिला है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम की तरफ से जिस प्रकार से दोनों सलामी बल्लेबाजों ने बेहतरीन बल्लेबाजी की है, वो बता रहा है कि भारतीय टीम के युवा खिलाड़ियों के पास में किस तरह की ताकत मौजूद है जो किसी भी टीम के लिए हानिकारक साबित हो सकता है। तो वहीं महेंद्र सिंह धोनी ने बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम के खिलाड़ियों ने काफी ज्यादा बेहतरीन प्रदर्शन दूसरे दिन भी कर दिखाया। आज के दिन एक बार फिर कप्तान जसप्रीत Bumrah ने अपनी टीम को फ्रंट से लीड किया। मुझे फिलहाल में काफी खुशी हो रही है कि एक भारतीय गेंदबाज दिग्गज ऑस्ट्रेलिया की टीम को अपने प्रदर्शन के जरिए परेशान करता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि जसप्रीत Bumrah ने ऑस्ट्रेलिया की टीम की नाक में दम कर दिया। इतना ही नहीं, अब तो भारतीय टीम के बल्लेबाज yashasvi jaiswal और kl Rahul ने भी बेहतरीन प्रदर्शन कर दिखाया, जो साफ तौर पर स्पष्ट कर रहा है कि भारतीय टीम पूरी तरीके के साथ ऑस्ट्रेलिया को हराने के लिए मैदान पर आई है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, yashasvi jaiswal और kl Rahul के दम पर भारतीय टीम को इस मैच में जीत मिल सकती है या फिर नहीं? अपनी राय हमें नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा और ऐसी तमाम खबरों के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जसप्रीत Bumrah की शानदार गेंदबाजी को देखकर खुश हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, पहले मिशेल स्टार्क ने हर्षित राणा को उकसाया, वहीं पलटवार करते हुए हर्षित राणा ने कुछ इस तरीके से जवाब दिया जिसे देखकर पूरा क्रिकेट जगत उनका दीवाना बन गया। जी हां दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले जा रहे टेस्ट सीरीज के पहले मैच में हर्षित राणा और मिशेल स्टार्क के बीच में एक जबरदस्त लड़ाई देखने को मिली। इस दौरान मिशेल स्टार्क ने हर्षित राणा को उकसाया तो वहीं हर्षित राणा ने पलटवार करते हुए एक ऐसा जवाब दिया है जिसको देखने के बाद सिर्फ भारतीय टीम ही नहीं बल्कि ऑस्ट्रेलिया भी उनकी दीवानी हो गई है। तो आखिरकार क्या कुछ इन दोनों खिलाड़ियों के बीच हुआ ये तो आपको बताएंगे ही, साथ में हर्षित राणा ने किस तरीके से जवाब दिया जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है हर्षित राणा और जसप्रीत Bumrah में से कौन है सबसे खतरनाक गेंदबाज? अपनी राय हमें नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच वैसे टेस्ट सीरीज खेली जा रही है जिसमें दोनों टीमों के बीच में से खिलाड़ियों का जबरदस्त प्रदर्शन देखने को मिल रहा है, लेकिन दोनों टीमों के खिलाड़ियों की तरफ से सिर्फ गेंद और बल्ले से ही बेहतर संघर्ष देखने को नहीं मिल रहा, बल्कि दोनों देशों के खिलाड़ियों के बीच जुबानी जंग भी बेहतर तरीके से अब देखने को मिल रही है। जहां पर कल के दिन मोहम्मद सिराज और मर्नोस लाबुचने के बीच जिस तरह से तीखी बहस देखने को मिली थी, उसी तरीके से आज हर्षित राणा और मिशेल स्टार्क के बीच तीखी बहस देखने को मिल गई है। दरअसल हुआ यूं कि भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पहला टेस्ट मैच खेलने के लिए मैदान पर उतरी, जहां पर भारतीय टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए पचास ओवर में डेढ़ सौ रन ऑल आउट होकर बना दिए और इसका पीछा कर ऑस्ट्रेलिया की टीम ने पहले दिन सत्ताईस ओवर में सड़सठ रन सात विकेट खोकर बनाए और दूसरे दिन पहले सत्र में एक सौ चार रन पर ऑल आउट हो गई। लेकिन इस बीच आपको बता दें, जब ऑस्ट्रेलिया की टीम के आठ विकेट गिरे गए थे तो गेंदबाजी करने के लिए हर्षित राणा आए। इस दौरान बल्लेबाजी पर मिशेल स्टार्क मौजूद थे, जहां पर तीस ओवर में गेंदबाजी करने के लिए आए हर्षित राणा मिशेल स्टार्क के सामने आए तो इस कंगारू गेंदबाज मिशेल स्टार्क ने जुबानी हमला करना शुरू कर दिया, जहां पर मिशेल स्टार्क के सामने हर्षित राणा ने बाउंसर गेंद डाली, जिस पर मिशेल स्टार्क ने कहा कि मैं तुमसे तेजी से गेंद फेंक सकता हूं और मैं इस बात को याद रखूंगा। जिसके बाद अब हर्षित राणा और भी ज्यादा बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए दिखाई दिए। हालांकि मिशेल स्टार्क को जब तो हर्षित राणा जवाब नहीं दे पाए, लेकिन लंच से पहले जब अंतिम ओवर फेंका गया तो बावन ओवर में हर्षित राणा ने मिशेल स्टार्क को विकेटकीपर के हाथों एक सौ बारह गेंद पर छब्बीस रन बना लेने के बाद कैच आउट कराया और उस जुबानी हमले का बदला विकेट लेकर पूरा किया। जिसके बाद हर्षित राणा के इस तरीके से बदला लेने के अंदाज को हर कोई क्रिकेट प्रेमी पसंद कर रहा है। तो दोस्तों, इस मैच में हर्षित राणा और मिशेल स्टार्क के बीच हुए इस मोमेंट को देखते हुए आप क्या कहना चाहेंगे? अपनी राय हमें नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर दें और ऐसी तमाम खबरों के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। दोस्तों, अगर आप भी जसप्रीत Bumrah की शानदार गेंदबाजी को देखकर खुश हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पहले टेस्ट मैच में जसप्रीत Bumrah ने पांच विकेट लेकर रचा इतिहास। तो जसप्रीत Bumrah की पत्नी संजना ने दे दिया दिल जीत लेने वाला बयान। जी हां दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए पहले टेस्ट मैच में जसप्रीत Bumrah ने पांच विकेट लेकर इतिहास रच दिया है, जिसके बाद जसप्रीत Bumrah की पत्नी संजना का बयान अब सामने आया है। इस दौरान संजना ने जसप्रीत Bumrah की शानदार गेंदबाजी को देखते हुए एक ऐसा बयान जारी कर दिया है जिसे सुनकर आप भी दंग रह जाएंगे। तो आखिरकार जसप्रीत Bumrah की शानदार गेंदबाजी को देखते हुए उनकी पत्नी संजना गणेशन ने क्या कुछ कहा है ये तो आपको बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है जसप्रीत Bumrah और मोहम्मद सिराज में से कौन है भारत का सबसे खतरनाक तेज गेंदबाज? अपनी राय हमें नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पहला टेस्ट मैच खेला जा रहा है, जहां पर इस मैच में भारतीय टीम ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए ऑस्ट्रेलिया की टीम को गेंदबाजी करने के लिए बुलाया। इस दौरान भारतीय टीम ने पचास ओवर के अंदर डेढ़ सौ रन ऑल आउट होकर बना दिए, जिसका पीछा करने के लिए आई ऑस्ट्रेलिया की टीम ने पहले दिन के समापन तक सत्ताईस ओवर में मात्र सड़सठ रन पर सात विकेट दे दिए। तो वहीं दूसरे दिन का खेल जब शुरू हुआ तो जसप्रीत Bumrah ने अपनी पहली ही गेंद